हम कहीं बाहर खाना खाने जाएँ या फिर कोई स्पेशल ओकेजन हो और हमारे घर गेस्ट आएँ तो हमारे खाने के मेनू में paneer की एक रेसिपी ज़रूर शामिल होती है। चाहे वो paneer पकौड़ा हो, शाही paneer हो, बटर paneer masala हो या कढ़ाई paneer हो, paneer तो paneer ही है। रीज़न जानते हैं क्योंकि paneer जो है ना वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों को पसंद आती है। तो हाय दोस्तों, मैं कुसुम, स्वागत है आपका Kusum Rasoi में। तो paneer recipe की इस लंबे लिस्ट में ना एक सब्ज़ी को और शामिल कर ली, वो है paneer korma. अगर आपको स्पाइसी खाना पसंद है तो आपके लिए ये रेसिपी परफेक्ट है। बिना घंटों किचन में खड़े हुए बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसे टेस्ट वाली ये सब्ज़ी घर पर बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो चलिए बिना वक्त बर्बाद किए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम पैन को गर्म करेंगे और पैन में डालेंगे ऑयल। तो हमें ज़्यादा ऑयल डालना है क्योंकि इसमें ना हम प्याज को फ्राई करेंगे, हमें barista तैयार करना है। तो यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक स्लाइस कट कर लिया है। तो ध्यान आपको ये रखना है कि सारे प्याज के स्लाइस जो हो ना पतले हों और इक्वल हों। अगर कोई मोटा कोई पतला रहेगा तो कोई स्लाइस फ्राई हो जाएगा और कोई कच्चा रह जाएगा। इसे कंटिन्यू हाई फ्लेम पे ही हमें फ्राई करना है। और अगर आप चाहें ना तो इसे डीप ऑयल में भी, मतलब ज़्यादा तेल में भी फ्राई कर सकते हैं या फिर एयर फ्राई में भी बिना तेल के भी फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए प्याज हमारा जो है फ्राई हो चुका है, इसे इतना ही फ्राई करना है। इस वक्त इसे हम बाहर निकाल लेंगे पैन से, क्योंकि पैन से बाहर आकर भी प्याज जो है ना पकता रहता है। अगर ज़्यादा जला देंगे तो फिर इसका टेस्ट जो है वो कड़वा हो जाएगा। और इसे फैला दें और साइड में रख दें ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। सेम पैन में ना हम paneer को भी फ्राई कर लेंगे। तो मैंने यहाँ 300 ग्राम paneer लिए हैं, उसके बड़े क्यूब्स कट कर लिए हैं और इसे भी हम हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। दोनों साइड से सुनहरा होने तक हमें फ्राई कर लेना है। आप बिना फ्राई किए हुए भी इसे सब्जी में डाल सकते हैं। तो कई दफ़ा paneer फ्राई करने के बाद में चूई हो जाता है, टाइट हो जाता है, तो इसे नरम बनाए रखने के लिए उसमें हल्का गुनगुना गर्म पानी डाल दें और इसे साइड में रख दें रेस्ट करने के लिए। तो जब तक हमारी ग्रेवी तैयार होगी ना तब तक ये पानी में ही रेस्ट करेगा। तो इसे रखते हैं साइड में और तैयारी करते हैं ग्रेवी की। तो हम लेंगे मिक्सर जार, उसमें डालेंगे फ्राई किए हुए प्याज को। तो देखिए इसका डार्क कलर हो गया है, हमने थोड़ा लाइट ही निकाला था। और थोड़ा सा barista हमें बचा लेना है, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। हाँ, इसे रख देते हैं साइड में। अब इसमें डालेंगे काजू। तो मैंने यहाँ वन फोर्थ कप काजू को हल्के गुनगुने गर्म पानी में सोक कर लिया था। और तीन बड़ा चम्मच डालेंगे दही। तो इसे पीसने के लिए हमें पानी नहीं डालना है, दही डालना है। तो दही जो है वो खट्टी नहीं होनी चाहिए। और इसका हमें बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार कर लेना है। जिस पैन में हमने प्याज और paneer फ्राई किया था उससे हम एक्स्ट्रा ऑयल निकाल लेंगे और इसमें दो चम्मच ऑयल रहने देंगे और उसी में ऐड करेंगे दो चम्मच ghee.
घी जब मेल्ट हो जाए तो इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ मैंने डाला एक छोटा चम्मच जीरा, दो हरी इलायची, एक काली इलायची और दालचीनी का टुकड़ा और चार पाँच लौंग। तो इलायची को ना हमें तोड़ लेना है, हाँ, जरा चिटकने तक इसे हमें फ्राई करना है। अब गैस की फ्लेम को धीमा कर दें और इसमें डालें एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। तो इसे भी हमें हल्का गुलाबी होने तक फ्राई करना है। अगर हाई फ्लेम पे भुनेंगे तो तुरंत जल जाएगा, इसलिए धीमी आंच पे इसे भुनें जब तक कि इसका हल्का गुलाबी कलर ना आए और इसका कच्चापन ना चला जाए। तो देखिए अदरक लहसुन जो है फ्राई हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम कुछ सूखे मसाले। तो सबसे पहले डालेंगे दो चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर तीखा नहीं होता है, बस इसे अच्छा कलर आता है। इसी के साथ हम इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। धनिया पाउडर थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, मगर भर कर डालें। अब इन सबको अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे, ज़्यादा भूनना नहीं है। अभी मसाला मिक्स करने के बाद थोड़ा सा हमें पानी डाल देना है ताकि मसाला हमारा जले नहीं। अब पानी डालने के बाद इसे फिर से हम अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक कि मसालों से तेल जो है अलग ना हो जाए। तो दो से तीन मिनट में मसाला जो है फ्राई हो जाता है। अब इसमें हम ऐड करेंगे तैयार की हुई प्याज और काजू की प्यूरी को। तो इस सब्जी में थोड़ी थोड़ी डिस्टेंस पे मसाले पड़ते हैं, तो ऐसा नहीं कि भाई ग्रेवी में प्याज पड़ गया, मसाले पड़ गए तो सब्ज़ी हमारी तैयार है, नहीं, इसमें बहुत सारी चीज़ें पड़ेंगी जो कि थोड़ी थोड़ी देर पर पड़ेंगी। तो ग्राइंडर जार में ही पानी डालकर उसे भी मैंने डाल दिया था। अब इसे मिक्स करके हमें भूनना है जब तक कि मसाला अच्छी तरह से फ्राई ना हो जाए और इनसे तेल जो है अलग ना हो जाए। तो मसाला भूनने का इंडिकेशन यही है कि उससे तेल जो है अलग हो जाता है। देखिए मसाला हमारा फ्राई हो चुका है। अब इस वक्त इसमें हम डालेंगे दही। तो दही मैंने लिया है हाफ कप, इसे पहले फेंट लेना है और दही गाढ़ी लेनी है, हाँ, और अच्छी तरह से फेंट लें, दही खट्टी नहीं होनी चाहिए। और फेंट करके डालें। तो दही जब गर्म होता है तो फट जाता है, इसलिए हमें क्या करना है, गैस के फ्लेम को हाई टू मीडियम के बीच में रखें और इसे कंटिन्यू चलाएं जब तक कि ये मसालों में अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए और इसमें एक अच्छा उबाल ना आ जाए। ऐसा करने से दही जो है वो फटेगा नहीं। तो देखिए मिक्स हो गया और उबाल भी आ रहा है। इस वक्त हम गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे और इसे अच्छी तरह से हम भूनेंगे ताकि इसका टेस्ट और भी बढ़ जाए। तो इसे ढक देती हूँ ताकि ये जल्दी पक जाए। तो पाँच से दस मिनट में अच्छी तरह से ये पक जाता है। तो देखिए मसाले जो फ्राई हो गए उनसे तेल अलग हो रहा है। तो जो हमने प्याज थोड़ा सा बचा करके रखा था ना, उसे क्रश करके डाल देना है इसमें, ताकि थोड़ा खुरदुरा सा टेक्सचर आए हमारे korma का। और इसमें हमने अभी तक नमक नहीं डाला है, तो डाल देते हैं हम स्वाद अनुसार नमक। और नमक डालने के बाद इसे थोड़ा सा और हमें भूनना है। मसाला जितना अच्छा भुनेगा सब्जी का टेस्ट उतना ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो अच्छी तरह से भुनने के बाद देखिए सारा घी तेल इसने छोड़ दिया है। अब बारी है ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने की। तो हम इसमें पानी डालेंगे। तो korma की जो ग्रेवी होती है ना, वो लटपटी सी होती है, एकदम पतली नहीं होती है। तो उस हिसाब से पानी डालें। पानी डालने के बाद मिक्स करके इसे हम कवर कर देंगे और पाँच मिनट तक पकने देंगे।
पाँच मिनट बाद देखिए अच्छा सा उबाल आ गया है। अब इसमें डालेंगे paneer को। तो paneer हमें पानी से निकाल करके डालना है और इसी के साथ इसमें थोड़ा सा डाल देंगे रोस्टेड कसूरी मेथी, आधा छोटा चम्मच garam masala और बारीक chopped मैंने यहाँ डाला है थोड़ा सा आलमंड्स क्रंच के लिए। ये ऑप्शनल है, आपकी इच्छा हो तो ही डालें। और बाय चांस आपने जो इसमें दही डाली है वो थोड़ी भी खट्टी हो ना, तो इस वक्त आप इसमें one fourth cup fresh cream या फिर घर की ताज़ी malai फेंट कर डालें और मिक्स करने के बाद कवर करके पाँच मिनट तक धीमी आंच पे पकने दें। Paneer हमारा पका हुआ है, बस उसके अंदर मसालों का फ्लेवर जाने के लिए इसे हमें पकाना है। ऐसे तो ये हमारा paneer korma देखिए तैयार है, मगर इसको हाई लेवल तक ले जाना चाहते हैं तो इसमें ऐड करें एक छोटा चम्मच केवड़ा वाटर और इसे मिक्स करें। मिक्स करने के बाद अपनी पसंदीदा राइस रोटी के साथ सर्व करें और एंजॉय करें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।